आपके विचारों पर निर्वर करता है अगर आप प्रसन रहना चाहते हैं तो आप हर पल में ही प्रसन रहेंगे अगर आप अपने मन में बार बार नकरापमत विचार लाईगे तो आप दुखी ही होंगे विचार ही हर व्यक्ति का शत्रू और मित्र होता है श्री क्रिष्ण कहते हैं किसी के साथ चलने से अगर आप प्रिया प्रेतम बाजान बगवत प्राप्ति जगत क्यों नती के लिए ये इस लोग जगा जाकतिक इश्वरी की प्राप्ति चाहे नोकरी हो चाहे ब्यापार हो चाहे किसानी हो चाहे किसी विका उच्छा संपन कभी अपना उच्छा टूटने नहीं देना चाहे वो तभी नहीं टूटेगा जब भगवान का अस्रे होगा कर दो मकर तुम अनिथा कर तुम शरुषमल्ख में बगवाने आज मैं आ रहा हूं तो कल जीत जाओंगा उच्छा तभी आगवा संपन्द रहेगा जो भगवादार्श है उच्छी में अपने को कभी निराश नहीं होने देना कभी टूटने नहीं देना कभी हारने नहीं देना क्योंकि कभी संपन्द होता है कभी अनुपूलता आती, कभी प्रतिपूलता आती कभी जय आती, प्राजय आती, ये तो अंदर चलते रहेंगे, चाहिए कोई विव सबकी जीवन में आते हैं, पर हमें उत्सा संपन्द बनना है, इसके लिए भगवदार्श रहें, अंदर से चलना चाहिए हरी शर्णम, ये हो आप में आपकी शर्णम, तभी आप इस लोग मे प्राज कर सकते हैं, उत्सा संपन्द हो सकते हैं, ये तो उत्सा पीजय में दिखाई देती हैं, अनकुलता में दिखाई देती हार में कहां उत्सा दिखाई, सब निराश हो जाते हैं, लेकिन वही जूर्वीर है, जो हार में भी निराशा ना देती हैं, और किशी भी कारे क हम इक कल करने के लिए दिया गया है बहले संबंद कर लूँ ethic दौरा हम पूरा आज लेते हैं यह से से यह से करना हम कारे की सपलता का पूरा अप्रेदिमाग में बेठा लेते हैं जिसे उझसुन रुषोध्या वई है जो बनाने के पहले दिमाग में बना दे, उत्तम कार्य करता वही है, जो कुछ भी कार्य करने के पहले दिमाग में पूरा उसका निश्चे कर ले, ऐसी हिम्मदी रशुत्रम किसी कार्य को आगे डाले ना, अगर इस संसार में उन्नती प्राप्त करने हैं, हमें परिक्षाप एक महीने बाद देने लेकिन आज ही प्रस्ण कर लिया जट उसका उत्तरम दे देंगे, ऐसी तैरी रखनी चाहिए, कल के कार्य को आज ही संपर्ण करने की प्रतिय रखना है, क्रिया विदेग्यम, जिस कार्य में लगे उसको विधान से करे, मनमानी नहीं, जाहे वो पढ़ाई हो, जाहे वो व्य अलग अलग विधान होते हैं, प्यापर का अलग विधान होता है, नोकरी का अलग विधान होता है, अलग अलग जो विधान है, जो सिस्टम है, बिल्को ठीक उसके अनुसार आपको ग्यान होना है, क्रिया विदेग्यम, और जो कार्य आपको दिया गया है, वो एकार होकर कर अगर कोई आपका उपकार करता श्वास घात्मन करें उसका करता कि रहे हमारे को उस तो चूप अजिए उसे प्राप्त हो सकता है भगवान का अच्छुनों का दिवन में दिन निराथा नहीं दिन